जनरली हम ये सुनते हैं, आपस में सुनने में आता है कि पहले मैं ऐसा करता था, जब मैं उस सिटी में था तो मैं डेली वर्कआउट करता था, मैं साइकिलिंग करता था, मैं अच्छी बुक्स रीडिंग करता था, मैं अपने ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देता था, मैं अपने डेवलपमेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देता था, मैं अपने पैशन के ऊपर वर्कआउट करता था, मैं गेम्स खेलता था, मैं स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करता था और वह सारी चीज़ें जो मुझे अच्छी लगती है वो मैं करता था। परंतु दोस्तों ऐसा क्या हुआ कि जब आप एक सिटी से दूसरे सिटी में ट्रांसफ़र होके चले गए, परंतु ऐसा क्या हुआ जब आपने स्टडी करने के बाद में आप जॉब में आ गए, परंतु ऐसा क्या हुआ कि जब आप बैचलर से मैरिड हो गए, तो ऐसा क्या हुआ कि जो आपकी सारी अच्छी Habits थी वो ब्रेक हो गई। एक सिटी से दूसरे सिटी में जाने के बाद आपकी सारी अच्छी Habits ब्रेक हो गई। ऐसा क्या हुआ? आप उस शहर में थे तो सारे अच्छे काम करते थे, परंतु आज अब वो अच्छी Habits क्यों नहीं फॉलो कर पा रहे हैं? जब फ्रेंड्स आप यह बोलते हैं कि मैं करता था, मैं वो अच्छी Habits फॉलो करता था, it means all the good habits are still available within you. सारी अच्छी Habits आज भी आपके अंदर उपस्थित हैं, सारी अच्छी Habits आज भी आपके अंदर विद्यमान हैं। सिर्फ ज़रूरत है आपको अपनी उन Habits को रीइंस्टॉल करने की, आपको ज़रूरत है उन हैबिट को रीस्टार्ट करने की, आपको ज़रूरत है उन Habits की सिंचाई करने की, उन Habits को थोड़ा-थोड़ा पानी देने की। यदि आप नए शहर में हैं, दूसरे शहर में हैं, आप जॉब में हैं, आप मैरिड हैं और आपके पास आपको लगता है कि टाइम नहीं है, आप पहले की तरह एक घंटा नहीं निकाल सकते, थर्टी मिनट्स नहीं निकाल सकते, at least think about five minute. क्या आप अपनी उन अच्छी Habits के लिए फाइव मिनट्स निकाल सकते हैं? हो सकता है आपने कई ऐसी Habits डेवलप कर रखी हो, बहुत ज़्यादा न्यूज़पेपर रीडिंग कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा टाइम न्यूज़ वॉचिंग में लगा रहे हैं, नेटफ्लिक्स में लगा रहे हैं। तो जब भी आप इन सारी जगहों पर अपना टाइम लगा रहे हैं तो टीवी देखने के बाद में, नेटफ्लिक्स के बाद में आप अपने आप से एक सवाल ज़रूर पूछिए कि क्या यह प्रोग्राम, क्या यह डिबेट्स मुझे अच्छा करियर देने वाला है? क्या यह डिबेट्स, यह प्रोग्राम मुझे अच्छी Habits देने वाला है, मुझे अच्छी लाइफ की तरफ लेके जाने वाला है? क्या मेरे वो फाइनेंस को स्ट्रांग करने वाला है? क्या मेरी लाइफ को हेल्दी बनाने वाला है? क्या यह प्रोग्राम मेरी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन लाने वाला है? यदि आपका आंसर हाँ है, क्योंकि आप उस डोमेन से रिलेटेड हैं, then no problem. If your answer is no, then you need to restart and you need to rework on your good habits. And if you start giving five, five minutes every day, आपकी वो सारी अच्छी Habits जो आपके अंदर पहले से ही उपस्थित हैं, पहले आप उन Habits को फॉलो करते थे, इसका मतलब है आपके अंदर वो सारा टैलेंट, वो सारा पोटेंशियल आज भी है।
और जब आप फाइव फाइव मिनट्स उन अच्छी Habits के ऊपर लगाते हैं, जो भी आपकी अच्छी Habits हो और वो Habits ग्रो करती जाती है, तो आप ग्रेजुअली 15 मिनट भी लगा सकते हैं, 30 मिनट्स भी लगा सकते हैं, क्योंकि एक बार जब आप अपनी अच्छी Habits को रीस्टार्ट करते हैं, आपका कॉन्फिडेंस लेवल ब-, बढ़ जाता है, आपका कॉन्फिडेंस अप हो जाता है और आप ग्रेजुअली उस Habits को और भी टाइम देने लगते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको ऐसा लगता है कि मुझे अच्छी Habits को रीस्टार्ट करने की ज़रूरत है, तो just think about 5 minute and every day invest 5 minute. This is Hemsingh Patle signing off. We'll meet in next video. Until then, take care, bye bye. Please do share my video with your friends and other member and inspire them. Please subscribe my channel and hit the bell icon. Thank you so much.